ये भीड़ कहती है कि सिंहासन खाली करो, तेजस्वी आ रहे हैं। ये भीड़ उस ओर इशारा करती है कि जो 10 साल से हकीकत नहीं जुमला बोलते आए हैं, जो 10 साल से युवाओं को ठगते आए हैं, उद्योगपतियों को माला माल करने का काम किए। ये भीड़ समझ चुकी है कि अब नरेंद्र मोदी जी के झांसे में नहीं आना है और नरेंद्र मोदी जी के ट्रांसफार्मर में अपना टोका फंसा करके जीतन राम मांझी जी जो बल्ब जलाना चाहते हैं, उस बल्ब को फ्यूज करने के लिए भीड़ आई थी। यदि नरेंद्र मोदी जी आप मंदिर बनाए, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। क्या आपने एक अपने 10 साल के शासन काल में एक ऐसा कोई यूनिवर्सिटी बनाया जो दुनिया के टॉप यूनिवर्सिटी में उसका गिनती होता हो? तो इन्होंने सारे शिक्षण संस्थानों को बर्बाद करने का काम किया और रोजगार तो इनके लिए जुमला है। रोजगार के बारे में तो इन्होंने कहा कि पकौड़ा बेचना भी रोजगार है, तो जय शाह क्यों नहीं पकौड़ा बेचते हैं?
यह भीड़ क्या कहती है सर?
ये भीड़ कहती है कि सिंहासन खाली करो, तेजस्वी आ रहे हैं। ये भीड़ कहती है कि बहुत हो गई है उल्टी पुल्टी, अब न चलेगी उनकी चलती, कि सिंहासन खाली करो, तेजस्वी आ रहे हैं, सिंहासन खाली करो, india gathbandhan वाले आ रहे हैं। ये भीड़ कहती है। ये भीड़ उस ओर इशारा करती है कि जो 10 साल से हकीकत नहीं जुमला बोलते आए हैं, जो 10 साल से युवाओं को ठगते आए हैं, जो 10 साल से किसान, पहलवान, नौजवान ये सबको ठगने का काम किए और सिर्फ उद्योगपतियों को माला माल करने का काम किए। ये भीड़ समझ चुकी है कि अब नरेंद्र मोदी जी के झांसे में नहीं आना है और नरेंद्र मोदी जी के ट्रांसफार्मर में अपना टोका फंसा करके जीतन राम मांझी जी जो बल्ब जलाना चाहते हैं, उस बल्ब को फ्यूज करने के लिए भीड़ आई थी। ठीक है, तो इसीलिए और जीतन राम मांझी जी संसद बनने के लिए इतना अपने आप को गिरा देंगे, हम लोगों ने नहीं सोचा था कि जो व्यक्ति बिहार राज्य का मुख्यमंत्री रहा, जो देश और दुनिया में चर्चित अपने उन्हों हुए, लेकिन आपने देखा कि वही जीतन राम मांझी जी कहते थे कि हम मधुबनी के मंदिर में मुख्यमंत्री बन के गए तो मंदिर धो दिया।
हम्म।
वही कहते थे कि भाई विदेशी ब्राह्मण लोग विदेशी है तो उनको जीभ काटने का इनाम घोषित किया।
हम्म।
वही कहते थे सत्यनारायण भगवान के कथा में आते थे तो क्या क्या गाली उन्होंने देने का काम किया।
हम्म।
और वही राम को काल्पनिक कहते थे कि राम नाम का कोई चीज नहीं है, लेकिन नामांकन के पहले भाजपा आरएस के सामने ऐसा घुटना ठेके वो व्यक्ति कि जा करके और राम लल्ला के दर्शन करने गए, वहां भी इनका अछूतपन पीछा नहीं छोड़ा और वो गिरीले से दर्शन करना पड़ा, राम लल्ला तक जाने का नसीब नहीं हुआ। तो दस जीतन राम मांझी जी, आपको यदि दर्शन ही करना था, आशीर्वाद ही प्राप्त करना था, तो 22 साल पहाड़ को काट करके जो दशरथ मांझी जी ने पहाड़ बनाया, उनके समाधि पर जा करके आपको दर्शन करना चाहिए था, आशीर्वाद प्राप्त करना चाहिए था। आपको जगदेव बाबू कुशवाहा के समाधि पर जाकर के आशीर्वाद प्राप्त करना चाहिए था, जिन्होंने नारा दिया 100 में 90 शोषित है, शोषितों ने ललकारा है।
हम्म।
तो ये स्थिति जीतन राम मांझी जी का है। और इसके बाद भी आपको नामांकन ही कराना था संसद बनने के लिए, सारी चीजों को तिलांजलि दे करके, तो गया जहां नामांकन हो रहा था डीएम ऑफिस उसके सामने में बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की बहुत बड़ी तस्वीर लगी है मूर्ति, वहां हाथ जोड़ करके इनको माफी मांग लेना चाहिए था।
मंच पे आज मुकेश सहनी भी दिखे, आपके गठबंधन में शामिल हुए हैं। यदि सामाजिक समीकरण की बात किया जाए तो कुशवाहा समाज को सबसे अधिक टिकट दिया गया है इस बार। उसके बाद आपने जो है मुकेश सहनी को अपने साथ में लिया, तो इसका असर ग्राउंड पे दिख रहा है क्या?
एकदम दिख रहा, कुशवाहा समाज को ही टिकट नहीं दिया गया। आप जब देखिएगा कि रिजर्व कंस्टिट्यूएंसी में राजद के खाते में जब तीन तीन सीट आए, चार चार सीट थे, तो चार में से तीन सीट पर रविदास समाज को टिकट दिया गया, गया से पासवान समाज को टिकट दिया गया।
हम्म।
तो असल लड़ाई हनुमान का नहीं है, असल लड़ाई संविधान का है।
हम्म।
तो इसलिए इसी गया की धरती से आपने देखा कि अनंत हेगड़े की बात छोड़ दीजिए,
हम्म।
जो भाजपा के पूर्व मंत्री और सांसद हैं, वे बात आप देखिए कि इसी गया में प्रेम कुमार जी की अध्यक्षता में बैठक होती है भारतीय जनता पार्टी का, और जिसमें वो कहा कहते हैं कि 400 सीट इसलिए चाहिए कि हमको संविधान बदलना है, इसमें से अगड़म बगड़म सब हटाना है, उनको आरक्षण हटाना है, उनको जो बराबरी का अधिकार है वो हटाना है, जो दलितों पिछड़ों को जो वोट का राइट्स मिला है वो हटाना है, और फिर से मनुस्मृति वाला राज वो स्थापित करना चाहते हैं।
हम्म संविधान में हम्म। हम्म। मोदी जी लगातार बिहार आ रहे, पिछले एक महीना महीने में पांच बार आए वो, और हर बार उन्होंने कहा कि मैंने पाँच सौ सौ पाँच सौ साल से जो मंदिर का काम था नहीं हुआ था, उस काम को करने का प्रयास किया, रोजगार पे नहीं बोले, महंगाई पे नहीं बोले। कैसे देखते हैं?
देखिए, मंदिर बनाए इसलिए मोदी जी कि भारत का नौजवान उस मंदिर के बाहर में कटोरा लेके बैठ सके।
हम्म।
मंदिर इसलिए बनाए मोदी जी कि कुछ चंद जो सदियों से उस मंदिर में पूजा करते आए हैं, देश की सारी धन संपत्ति दान पुण्य के नाम पर उनके पास जा सके।
हम्म।
यदि नरेंद्र मोदी जी आप मंदिर बनाए, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। क्या आपने एक अपने 10 साल के शासनकाल में एक ऐसा कोई यूनिवर्सिटी बनाया जो दुनिया के टॉप यूनिवर्सिटी में उसका गिनती होता हो?
हम्म।
जो जेएनयू जैसा टॉप भारत का यूनिवर्सिटी था उसको भी आपने बर्बाद किया, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी को आपने बर्बाद किया, आप बीएचयू को बर्बाद किया, मद्रास और हैदराबाद यूनिवर्सिटी को आपने बर्बाद किया। तो इन्होंने सारे शिक्षण संस्थानों को बर्बाद करने का काम किया। और रोजगार तो इनके लिए जुमला है। रोजगार के बारे में तो इन्होंने कहा कि पकौड़ा बेचना भी रोजगार है, तो जय शाह क्यों नहीं पकौड़ा बेचते हैं? आपके बेटे दुनिया के सबसे बड़ा जो अमीर हमारा बोर्ड है क्रिकेट बोर्ड बीसीसीआई, उसके चेयरमैन बनेगा और हमारा बेटा आपको पकौड़ा बेचेगा, हमारा भाई पकौड़ा बेचेगा। तो रोजगार के सवाल पे पांच बार में एक बार भी नहीं बोला। बिहार को हमने क्या दिया वो एक बार भी नहीं बोला।
हम्म।
विशेष पैकेज, विशेष राज का दर्जा क्या बिहार को देना चाहते हैं, उनके मन में मनसा है, पीड़ा है, उस पर कोई बात नहीं बोली। बिहार में हमने कितना अस्पताल दिया, इस पर कोई बात नहीं बोली। हमने बिहार में कितना नई ट्रेनें चलाई, इस पे उन्होंने कोई बात नहीं बोला। बिहार में हमने कितना रेलवे लाइन बिछाया, इस पे उन्होंने कोई नहीं बोला। और पटना जैसे यूनिवर्सिटी को क्या हमने केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दिया, इस पर कोई बात नहीं बोला। तो मोटा मोटी आप आइएगा तो देखिएगा कि नरेंद्र मोदी सिर्फ कुछ सेंटिमेंटल उलूल जुलूल बातें बोल करके जा रहे हैं। आपने देखा कल का वीडियो एक वायरल हो रहा है कि हेलीकॉप्टर से उड़ करके रोड शो कर रहे थे वो।
हम्म।
हेलीकॉप्टर से रोड शो देखे तो जन सैलाब उमड़ा था, तो हेलीकॉप्टर से रोड शो कैसे होता भाई? ये नरेंद्र मोदी जी, मोदी है तो मुमकिन है, मुमकिन है हेलीकॉप्टर से भी रोड शो हो जा सकता है।
चार सौ पार का नारा में कितना दम है और आपका क्या नारा है?
चार सौ पार के चार सौ पार के नारे में कोई दम नहीं है। यदि 400 पार के नारे में दम होता तो जीतन राम मांझी जैसे उनके राम को गाली देने वाले, ब्राह्मणों को गाली देने वाले पार्टी से उनको समझौता नहीं करना पड़ता।
हम्म,
400 पार में दम होता तो जाकर के मध्य प्रदेश में मनसे के साथ में ठाकरे के पार्टी से समझौता नहीं करना पड़ता।
हम्म, हम्म। टीवी अखबार सर खोलिएगा तो वही दिख रहा है, चार सौ पार, चार सौ पार, चार सौ पार।
देखिए, आज हम अब आ रहे थे एक दार्शनिक का लेख पढ़ रहे थे, उसने कहा कि यदि आप समाचार नहीं देखते हैं तो आपके पास जानकारी नहीं है, और यदि समाचार देखते हैं तो आपके पास गलत जानकारी है।
हम्म, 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 हम्म। मतलब गलत दिखा रहा मीडिया।
यही भाई, अब तो मीडिया का नया नामकरण पब्लिक ने कर दिया, गोदी मीडिया।
तेजस्वी जी भी गर्म थे मीडिया पे।
तो मीडिया पे भैया सही मुद्दे की बात करिए ना कि मोदी जी ने 10 साल में कितने लोगों को रोजगार दिया, मोदी जी ने 10 साल में कितने लोगों को पक्का घर दिया, मोदी जी ने किसानों को क्या आय दुगना किया कि नहीं किया।
हम्म,
मोदी जी पर ये चर्चा होनी चाहिए। क्या किसी किसान टीवी चैनल पे आप देखते कि कितने लोग मोदी जी के शासनकाल में आत्महत्या किए हैं, कितने छात्र नौजवान अपने सर्टिफिकेट जलाए हैं इस वजह से कि ये सर्टिफिकेट जब नौकरी नहीं दिला सकता है तो ये सर्टिफिकेट किस काम का।
हम्म।
इसलिए हम ये जो लोकसभा का जो चुनाव है, हम नौजवानों से हम अपील करना चाहते हैं कि आप वोट देने जाइए तो अपना सर्टिफिकेट को 5 बार गोड़ लग लीजिए कि मोदी आपके रहते हमको नौकरी नहीं मिलेगा।
चलिए
हम, हम नौजवानों से चाहते हैं कि अपना मोटरसाइकिल को टंकी को 5 बार गोड़ लग के जाइए कि मोदी जी आपके रहते टंकी नहीं भर सकता है। और माँ बहनों से यही कहेंगे कि सिल-, गैस सिलेंडर को गोड़ लग के जाइए कि मोदी रहते एक गैस सिलेंडर नहीं भर सकता है। ये स्थिति पर इस देश को ला करके छोड़े हैं, तो इसलिए मोदी जी का 400 पार का ये भी कहेंगे कि जुमला था।
चलिए।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।